नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि Dayalbagh Admission 2023-24 इसके फॉर्म आ चुके हैं। लास्ट डेट क्या से क्या क्या करना है आपको पूरी इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। चलते सीधे वेबसाइट पर। आपको यहाँ पर वेबसाइट दिख रही है, ये है दयालबाग की Official Website। मैं हर बार रेगुलर वीडियो बनाता हूँ DEI की, हर साल बनाता हूँ। आपको सबसे ज़्यादा वीडियो यूट्यूब पर Dayalbagh Admission से रिलेटेड मेरी ही मिलेंगी, ठीक है। तो अब सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको एडमिशन लेना है तो। देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एडमिशन सेशन 2023-24, यहाँ पर आपको लिंक जो है दिख रही होगी। थोड़ा नीचे आओगे तो यहाँ पर दिख रहा होगा Admission Notification for session 2023-24 आ चुका है, ठीक है। इससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी, दो वीडियो भी बनाई थी इससे पहले, उनमें भी मैंने इन्फॉर्मेशन बताई थी। ओके, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। यह है आपका एडमिशन का पोर्टल। यहाँ पर देखिए नीचे आओगे तो आपको क्या है, देखिए प्रॉस्पेक्टस होता है जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको मिल जाएगी। और शेड्यूल ऑफ एंट्रेंस एग्जाम वो भी आ चुका है कि आपका पेपर कौन से कोर्स का किस दिन होने वाला है। थोड़ा ऑनलाइन आपका एग्जाम होगा, मतलब ऑफलाइन कॉलेज में होगा, लेकिन जो एग्जाम पेपर आएगा वो आपको ऑनलाइन ही देना पड़ेगा। ओके, देखिए यहाँ पर डेट है कुछ इंपॉर्टेंट, मैं थोड़ा स्क्रीन का साइज बढ़ा देता हूँ। लास्ट डेट है सबमिशन कंप्लीट ऑनलाइन फॉर्म की। देखिए इसके बाद बहुत सारी जानकारी है जो इस वीडियो में आपसे डिस्कस करनी है, तो वीडियो में बने रहिएगा एंड तक, आपको ए टू जेड जानकारी मिल जाएगी। देखिए लास्ट डेट जो है, देखिए diploma, under graduate, B voc, B F A, B architecture, B tech course की लास्ट डेट है 30 अप्रैल। Same B Ed, M Ed, M voc and other जो भी पी जी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स हैं, डिप्लोमा कोर्स हैं, उन सब की लास्ट डेट 30 अप्रैल है, ठीक है। और सर्टिफिकेट, जो सर्टिफिकेट मॉड्यूलर कोर्स होते हैं ये आते हैं सबसे लास्ट में, जुलाई में, ठीक है। ये जुलाई में आते हैं तो 15 जुलाई इनकी लास्ट डेट है, आ, जून वगैरह में इनका फॉर्म वगैरह आ जाएंगे। तो ये तो रहा इसका प्रोसेस। और देखिए जो शेड्यूल है एंट्रेंस टेस्ट का वो यहाँ पर आपको दे रखा है। 16 मई से आपके पेपर स्टार्ट होंगे और आपके पेपर चलेंगे 19 मई तक, ठीक है। 3-4 दिन में आपके सारे पेपर हो जाएंगे। जैसे पहले दिन B B A, B B A logistic, B B A, B com वगैरह ये सारे पेपर हो जाएंगे। दूसरे दिन B S C home science वगैरह, तीसरे दिन B S C, B S C honours वगैरह का, चौथे दिन बी वॉक वगैरह, साइंस ग्रुप वगैरह, बहुत सारे ऐसे करके आपके पेपर जो है हो जाएंगे। और यही इसमें सब कुछ दे रखा है। ओके, पूरा इसमें आपको आपके सारे कोर्स की इन्फॉर्मेशन जो है मिल जाएगी, किस दिन आपका पेपर जो है होने वाला है। ओके, और कुछ भी अगर आप पूछना चाहते तो बता देना। इसमें केवल इतना ही है एग्जाम का जो शेड्यूल आया है, ठीक है। और इसके अलावा अब बात आती है नेक्स्ट स्लाइड पर। देखिए यह है आपका एक नोटिस जो कि एडमिशन नोटिस है 2023-24 का आया है। इसमें आपके कोर्स क्या हैं, देखिए सबसे पहले एक आपके दिमाग में क्वेश्चन है, बहुत सारे बंदे पूछ रहे हैं सी यू ई टी जो आपका मतलब पैटर्न है एडमिशन का, उसके लिए देखिए मैं एक नई वीडियो बनाऊंगा। उस सी यू ई टी एडमिशन से दयालबाग के जो रेगुलर रेगुलर एडमिशन चलते हैं उसका कोई भी मतलब नहीं है, ये अलग प्रोसीजर है। वो बोलते हैं ये ज़रूरी, देखिए दोनों का एडमिशन पैटर्न अलग है, उससे भी एडमिशन होते हैं, इस पैटर्न से भी एडमिशन होते हैं, लेकिन उसमें क्या है सी यू ई टी से कुछ मतलब चुनिंदा कोर्स हैं जिनके लिए एडमिशन होता है, ओके। लेकिन ये इसमें सारे एडमिशन होते हैं, इसमें सीट ज़्यादा होती है, उसमें सीट बहुत कम होती है, ओके। देखिए बैचलर डिग्री, बैचलर डिग्री के जितने भी हैं एलिजिबिलिटी दे रखी है आपको क्या क्या होना चाहिए, ओके। और इसमें सी यू ई टी दो हज़ार तीस इसको डिजायरेबल, आप ये भी इस बार बहुत कुछ हो गया है, आप देख सकते हो बीटेक के लिए क्या क्या होना चाहिए वो भी दे रखा है, आपको जो चाहिए इसमें दे रखा है। लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और इसमें देखिए, इसमें भी मैं आपको कुछ दिखाना चाहता था, वो ये है, इसमें नीचे आपको दिख रहा होगा कुछ डेट भी हैं, वो सेम डेट वही हैं जो पहले थी, जो अभी इससे पहले मैंने बताई थी। तीस अप्रैल आपकी लास्ट डेट है, और जो पंद्रह जून से आपके वोकेशनल सर्टिफिकेट मॉड्यूलर कोर्स के जो कोर्स फॉर्म है वो आपके स्टार्ट हो जाएंगे, पंद्रह जुलाई तक चलेंगे। इसमें केवल इतना ही प्रोसेस आया है। अब चलते हैं सीधे प्रोस्पेक्टस पर। देखिए ये आपका प्रोस्पेक्टस है, प्रोस्पेक्टस पढ़ना आपको ज़रूरी है, उसमें आपकी सारी इन्फॉर्मेशन होती है, कौन सी कोर्स में कितनी सीट है, कौन कौन भर सकता है, कौन सी फैकल्टी उसको कंडक्ट कराती है, पूरी जानकारी इसमें दे रखी है। देखिए मैं एक एक करके आपको जानकारी बताऊंगा ना तो बहुत लंबा हो जाएगा। देखिए ये कितने पेज का है, दो सौ आठ पेज की पीडीएफ है, मैं एक एक करके कैसे बता सकता हूँ, आप ही बताइए। एक एक करके मैं नहीं बता सकता, आप लोगों को यही बताना था। फॉर्म स्टार्ट हो गए, अगर कोई भी आपको कैसी भी प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो, मैं आपका जवाब दूंगा और जो पूछोगे वो भी बताऊंगा। सी यू ई टी की जो बात है, देखिए जिसको एडमिशन लेना है इसमें तो फॉर्म भरना ही भरना। सी यू ई टी के लिए आ, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ, एक मिनट रुक जाइए। देखिए मैंने सी यू ई टी के उस पर आ गया हूँ, यहाँ पर मैं लॉगिन करता हूँ, सॉरी वेबसाइट को जो है ओपन करता हूँ। वेबसाइट ओपन हो रही है, इसमें क्या है आपको क्या करना है, इसमें यूनिवर्सिटीज़ है ना, इस वाले सेक्शन पर जाना है। जैसे कि मैं यूनिवर्सिटी पे गया, जैसे हमारी है दयालबाग, दयालबाग तो दयालबाग यहाँ पर आ चुकी है। जैसे इस पर मैं क्लिक करूँगा ना तो देखिए इसमें नीचे आओगे तो आपको कोर्स मिल जाएंगे, कौन कौन से कोर्स के लिए सी यू ई टी से एडमिशन ले सकते हो। इसका बहुत ही अलग प्रोसेस होता है, इसका में फॉर्म भरना होता है ना, उसमें जनरल टेस्ट वो तीन चार कैटेगरी होती है, वो अलग अलग सेलेक्ट करनी होगी। एक टेस्ट की फ़ीस अलग कटती है, दो तीन का भरोगे तो उसकी फ़ीस जो अलग कटेगी। जनरल टेस्ट में कौन कौन सी सब्जेक्ट आती हैं वो भी मैटर करती हैं, क्योंकि सब्जेक्ट के हिसाब से भी फ़ीस कटती है। तो इसमें कौन कौन से कोर्स हैं इसमें देख लेना, बहुत बोले बीटेक का भर सकते हैं कि नहीं, अगर इसमें है तो तो भर देना, नहीं है तो मत भरना, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, आपको बताना था सी यू ई टी वगैरह का प्रोसेस क्या है, इसके लिए मैं अलग से वीडियो भी लाने वाला हूँ। तो वीडियो कैसी लगी बताना, आगे बने रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी को मेरी प्यार भरी दिल से राम राम।